पिछले कुछ समय तो तुसीं डीप फिक टेक्नालोजी बारे जरूर सुनेया हुएगा। इदे बारे कई विवादत मामले भी सामणे आउंदे रहेने कि कि में नकली चेहरे आते तस्वीरानों तोड मरोड के पेश कीता जांदा रहे है। आर्टिफीशल इटेलिजनस दा सहारा लें दियां आते डीप फिक टकनीक दा सहारा लें दियां कई मशूर हस्तियां दियां जाली तस्वीरां ताड के से होरदा आते चेहरा के से होरदा लाके विखाईयां जान दियां रहे हैं याने इस तरीके नार काफी विवाद सामने आ परोड रुपएद आसपास इडीप फेक दा कपला हुए है जिस तरीके नाड लोका ने जो इस काम वीच लगे सांग जिनने कारा कीता है उन्होंने जिस तरीके नाड इसनों अंजाम देता है वो आपने आविच सारी दुनिया लेक जाननवाडा विशा है आओ एस बारे तो ह साला इनवाडे कई लोकी असल विच इनसान साने ही नहीं आते डीप फेक टकनीक दे रही जाली बंदे बठाके वीडियो कॉंफरेंसिंग कीती गई आते इसका अपले लू अंजाम दिता आ गया बड़े हरान का नवाडा है मामला होंग कॉंग विच शुरू है आते समुच के नकली अक्स विखाया गया कंपनी दे बाकी स्टाफ मेंबर भी ठीक इसे तरीके नाड़ विखाये गए पिछले दिनी खजाना वे बाग दे एक मुल्जम जो के पीड़त वी है उसनों इंग्लेंड विच रही दे चीफ फनेंशिल आफिसर दा एक जाली मैसेज मिड़े जिस रही गुपत तरीके मोटी रकम ट्रांसफर कर दी हदायत कीती गई सी उस मुलाजम नों शक होया पर जोदों उसने अपने अदिकारी आते होर स्टाफ मेंबरा दी जाली वीडियो कानफरेंस वेखी ता उसनों यकीन आ गया क्योंकि उस वीडियो विच पैसा वांग एही रकम वाकवा खातियां विच ट्रांसफर हुंदी वेखी इस मामले दी जाँच चल रही है पर फिलहाल इस मामले विच कोई गिरफतारी नहीं हो सकी क्योंकि मामला काफी गुंजलदार है आर्टीफिशिल इंटेलिजन्स दे नार सबंदत है नकली लोग विखा काये जान दे नार सबंदत है जहे विच जिना लोका ने एक आरा कीता उना तक पहुंचन विच काफी समा लगन दी संभावनावी नजरों दी है अधे एक वार फिर ए विख्या गया कि आर्टीफिशिल इंटेलिजन्स जिस्ते और नार कई फाइदे भी दसे गए ने पर उ और लगीने